आइए जानते हैं स्वप्न शास्त्र में इस प्रकार के सपने का क्या अर्थ है। सांप को पकड़ते देखने का अर्थ, यदि सावन के महीने में आप सपने में स्वयं को सपने में सांप को पकड़ते हुए देखते हैं तो ये बहुत ही शुभ सपना माना जाता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार इसका अर्थ है कि जल्द ही आपको धन की प्राप्ति होने वाली है। ये सपना संकेत देता है कि आपके जीवन में आ रहे सभी कष्ट शीघ्र ही दूर होने वाले हैं। सांप को फन उठाए देखना। सपने में सांप को फन उठाए देखने पर व्यक्ति घबरा जाता है, लेकिन ये सपना अगर सावन के महीने में आता है तो घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसका अर्थ है कि आपको महादेव की कृपा प्राप्त होने वाली है। इसका अर्थ है कि आपको संपत्ति में लाभ मिल सकता है। वहीं सावन में सपने में सांप को उड़ते हुए देखना जीवन में उन्नति और प्रगति का प्रतीक होता है। जब दिखाई दे इस रंग का सांप स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में सफेद रंग का सांप देखने का अर्थ है कि आपको जल्द ही मान सम्मान का लाभ मिलने वाला है। वहीं सपने में पीले रंग का सांप दिखाई देता है तो इसका मतलब होता है कि आप जिस काम से बाहर जाएंगे वो काम पूरा होगा। वहीं सावन के दौरान सपने में हरे रंग का सांप देखने का अर्थ है कि आपको कोई शुभ समाचार मिलने वाला है।